यह एक हिंदी कहानी है जिसमें एक बिल्ली और एक कुत्ते की दोस्ती का वर्णन है। कहानी, बिल्ली और कुत्ते की अनोखी दोस्ती। एक छोटे से गांव में मोती नाम का एक कुत्ता और मिन्नी नाम की एक बिल्ली रहती थी। मोती और मिन्नी की दोस्ती बहुत अनोखी थी क्योंकि आमतौर पर बिल्लियां और कुत्ते एक दूसरे के दुश्मन माने जाते हैं। लेकिन मोती और मिन्नी की कहानी कुछ अलग थी। मोती और मिन्नी बचपन से ही साथ थे। जब मिन्नी छोटी थी, तब वह अपने माता पिता से बिछड़ गई थी। उसे सड़क पर अकेला देखकर मोती ने उसकी मदद की और उसे अपने घर ले आया। उस दिन से मोती और मिन्नी साथ साथ रहने लगे। वे दोनों पूरे गांव में घूमते, खेलते और एक दूसरे की देखभाल करते थे। अगर मिन्नी को कहीं भी खतरा महसूस होता तो मोती तुरंत वहां पहुंच जाता और उसे सुरक्षित वापस लाता। मिन्नी भी मोती के साथ हमेशा रहती और उसे प्यार करती। एक दिन गांव में एक बड़ी दुर्घटना हो गई। गांव के पास के जंगल में आग लग गई और बहुत से जानवर फंस गए। मोती और मिन्नी ने मिलकर सभी जानवरों को बचाने का निर्णय लिया। मोती ने अपनी बहादुरी से आग से लड़कर जानवरों को बाहर निकाला और मिन्नी ने अपनी चतुराई से रास्ता दिखाया। दोनों की मेहनत और बहादुरी से सभी जानवर सुरक्षित बाहर आ गए। गांव वालों ने मोती और मिन्नी की इस बहादुरी की सराहना की और उनकी दोस्ती की मिसाल दी। सभी को ये समझ में आ गया कि सच्ची दोस्ती किसी भी दुश्मनी से बड़ी होती है। मोती और मिन्नी की दोस्ती ने सभी को ये सिखाया कि प्यार और सहयोग से कोई भी मुश्किल हल की जा सकती है। इस तरह मोती और मिन्नी ने अपनी अनोखी दोस्ती से सभी का दिल जीत लिया और गांव में खुशी और शांति का माहौल बना दिया।
अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।